हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे इस यूट्यूब चैनल codesecret पे। ये सीरीज है JavaScript project की, जिस सीरीज में मैं बहुत सारे प्रोजेक्ट्स अपलोड कर रहा हूँ। H T M L, C S S and JavaScript की मदद से मैं बहुत सारी वेबसाइट, वेब एप्लीकेशन डिज़ाइन कर रहा हूँ एंड वीडियोस को अपलोड करते जा रहा हूँ। आज की इस वीडियो में फिर से मैं एक न्यू प्रोजेक्ट के साथ आप लोग के बीच उपलब्ध हुआ हूँ, जो ही जो प्रोजेक्ट बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। मैं आपको डेमो दिखाऊंगा कि आ, किस प्रकार का प्रोजेक्ट है। इस प्रोजेक्ट को करने के लिए मैं आपसे आ, ये एक्सपेक्ट कर सकता हूँ कि आपको H T M L, C S S and JavaScript की बेसिक नॉलेज है। अगर नहीं भी है तो मैं जिस तरीके से आपको समझाऊंगा आप वहाँ से रिलेट कर पा रहे होंगे। आपको अगर आप प्रोग्रामिंग बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं और नहीं भी करते हैं तो थोड़ा बहुत आप रिलेट कर पा रहे होंगे कि मैं किस तरीके से चीज़ों को लिख रहा हूँ और कैसे मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ताकि आ, मेरा जो डिजायरेबल आउटपुट है उसको कैसे मैं ऑब्टेन करना चाहता हूँ। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँ, जैसे कि मैंने आपको मेंशन किया है कि ये सीरीज है जहाँ पर मैं प्रोजेक्ट्स डेवलप करते जा रहा हूँ, तो वो यही सीरीज है जो मैं इस चैनल पे अपलोड करते जा रहा हूँ, जिसमें अभी तीन वीडियोज़ अपलोडेड है। फर्स्ट वीडियो इंट्रोडक्टरी वीडियो जो मैं इस playlist के बारे में बताया हूँ कि क्या क्या करने वाला हूँ, और दो प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी अपलोडेड है, जहाँ पर मैंने first project to do list app कैसे बनाते हैं उसको मैंने दिखाया, और सेकंड की dynamically बैकग्राउंड कैसे चेंज करते हैं किसी बॉक्स का एंड टेक्स्ट इनपुट बॉक्स के साथ। तो आइए चलते हैं ब्राउज़र में और देखते हैं वो डेमो एप्लीकेशन वो क्या है जो आज हम डिज़ाइन करने वाले एप्लीकेशन वो किस टाइप का दिखने वाला है। तो ये वही एप्लीकेशन है दोस्तों, ये वही एप्लीकेशन जो मैं अपन डिज़ाइन करने वाले हैं। अगर मैं इसको इस रेंज को कम करता हूँ तो ये देख रहे हैं आप इमेज रोटेट होते जा रही है। तो अपन सेम प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं। क्या लॉजिक होने वाला है मैं आपको समझाऊंगा अच्छे से, और किन एलिमेंट्स का, कौन-कौन से एलिमेंट्स का मैंने यूज़ किया वो भी समझाऊंगा। यहाँ पर वैल्यू जीरो है इसलिए जीरो के साथ ये स्टेबल है एंड इमेज अपने ओरिजिनल फॉर्मेट में है। और जैसे जैसे इस इसकी रेंज की वैल्यू मैं बदल रहा हूँ, बदलते जा रहा हूँ, तो वो इस तरीके से इमेज भी रोटेट होते जा रही है ना। तो यही हमारा एप्लीकेशन है, बहुत ही छोटा सा एप्लीकेशन, छोटा सा प्रोजेक्ट है, बट सीखने को कुछ ना कुछ नई चीज़ आपको सीखने को ज़रूर ही मिलने वाली है। तो आइए चलते हैं कोड एडिटर में, वी एस कोड में, और आ, लिखते हैं कोड इस प्रोजेक्ट के लिए। तो मैंने तीन फाइल बना ली है, index dot H T M L, index dot J S and index style dot C S S. ये तीन फाइल अपने को चाहिए। फर्स्ट फाइल जो HTML के लिए है, जहाँ पर मेन स्ट्रक्चर होने वाला है। सेकंड जे एस फाइल है, JavaScript फाइल है, जहाँ पर मैं कोड को लिख करके मैं dynamically चीज़ों को चेंज कर पा रहा हूँ। And third style dot C S S file है, जहाँ पर मैं स्टाइलिंग ऐड कर पा रहा हूँ। स्टाइलिंग मैं ऐड करूँगा ताकि बढ़िया दिखे, सेंटर हो जाए इमेज एंड अलग अलग चीज़ें, है ना। तो सबसे पहले बेसिक स्ट्रक्चर HTML लिख लेते हैं। तो उसके लिए शॉर्टकट क्या है कि आप एक्सक्लेमेशन मार्क लिखो और एंटर हिट करो तो आपको ये बॉयलर कोड मिल जाएगा। यहाँ पर अपन टाइटल चेंज कर देते हैं, टाइटल लिख देते हैं यहाँ पर रोटेट इमेज। इससे चेंज करने से अपने को टैब में दिख जाएगा कि ये कौन सा एप्लीकेशन ओपन है। यहाँ पर दोस्तों अपन लिंक कर लेते हैं अपनी CSS फाइल को और style dot C S S file है नाम, तो ये ऐड हो गया है। एच आर एफ में अपने अप, हम लोगों ने मेंशन कर दिया कि कौन सी फाइल ऐड करना चाहते हैं। बॉडी टैग में अपन स्क्रिप्ट फाइल को, JavaScript फाइल को अपन ऐड कर लेते हैं और यहाँ पे लिखते हैं index dot J S. Same directory में आ, ये अवेलेबल है फाइल, इसलिए मैंने यहाँ पे लिख दिया है। तो यहाँ ये index dot J S file है, तो मैंने ऐड कर लिया है ये फाइल यहाँ पर। अब सबसे पहले अपने को चाहिए क्या दोस्तों, तो एक इमेज चाहिए। सबसे पहले इमेज ऐड करते हैं। इमेज को ऐड करने के लिए मैं गूगल से इमेज का यूआरएल यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं ऐड कर रहा हूँ। उससे पहले दोस्तों एक इमेज टैग यहाँ पे अपन ऐड करते हैं। यहाँ पे लिखते हैं इमेज और उसमें सोर्स के लिए अपन खोजेंगे उस इमेज का एड्रेस क्या है। तो यहाँ अपन सिंपली लिखेंगे JavaScript इमेज, ठीक है। एंड then अपने को इमेज मिल जाएगी और वहाँ से लिंक कॉपी करेंगे एंड फिर रोटेट करेंगे उसकी इमेज को, ठीक है। तो मैं इस इमेज को मैं इसके एड्रेस को मैं कॉपी कर लेता हूँ और आइए चलते हैं यहाँ पर और सोर्स में मैं वही सेम वैल्यू यहाँ पे पुट कर देता हूँ, ठीक है। सेव कर लेता हूँ इसे और यहाँ पे देख लो अपने को हम लोगों ने सही यूआरएल पाथ हमने ऐड किया, इसलिए यहाँ पे आइकन दिख रहा है अपने को ये सेम इमेज। और इसको यहाँ लाते हैं और अगर इमेज सही नहीं है तो ऑल्ट ऑल्ट में वैल्यू भी कुछ आना चाहिए, तो मैं ऑल्ट में कुछ डाल देता हूँ अभी के लिए। यहाँ पे लिख देता हूँ JavaScript इमेज, ठीक है। अगर ये इमेज अवेलेबल नहीं होगी, अगर यूआरएल से नहीं मिलेगा तो इस तरीके से अपन मैसेज शो कर देंगे यूज़र को। तो आइए इस प्रोजेक्ट को रन करते हैं और देखते हैं कि क्या आउटपुट आ रहा है ब्राउज़र में, क्या अपने को दिख रहा है, हमने जो हमने हम लोगों ने जो ऐड किया वो सही से दिख रहा है कि नहीं। परफेक्ट। तो इमेज हम लोग की ऐड हो गई है, बट ये सेंटर में नहीं है। सेंटर में लाने के लिए बेसिकली मैं क्या करूँगा, एक डिव टैग का यूज़ करूँगा और इस डिव के अंदर में मैं बेसिकली इस इमेज को रख दूंगा और फिर स्टाइल ऐड करूँगा इस डिव के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इस इमेज को पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर एक मैं आईडी यूज़ करता हूँ, इस क्लास यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। एंड क्लास रखता हूँ I M G div, ठीक है, इमेज डिव है इसलिए। और आइए चलते हैं style dot C S S file में और यहाँ पे लिखते हैं simply dot I M G div, ठीक है। और यहाँ पे स्टाइलिंग क्या अपन ऐड करने वाले हैं, मार्जिन थोड़ी सी दे देते हैं। मार्जिन टॉप में अपन सिक्सटी पिक्सल देते हैं ताकि इमेज नीचे आ जाए टॉप से। एंड then margin left देते हैं दोस्तों, मार्जिन लेफ्ट अपन फोर्टी फोर्टी परसेंट दे देते हैं ताकि इमेज सेंटर में चला जाए, है ना। फोर्टी परसेंट हम लोगों ने डाल दिया है। अब देखते हैं कि क्या हो रहा है। एक इमेज और ऐड हो गई है। बेसिकली हमने इमेज तो कॉपी करके वहाँ पेस्ट किया, बट एक इमेज यहाँ भी रह गई है, तो इसको अपन इरेज करते हैं और फिर देखते हैं कि क्या हो रहा है। एक इमेज हमारे आ रही है और सेंटर में भी आ गई है इमेज। इसके नीचे अपने को चाहिए एक वो जो ये, ये जो इनपुट बॉक्स है, इस इनपुट का टाइप क्या होना है, इसकी टाइप है रेंज। तो रेंज इनपुट अगर लेते हैं तो अपने को ये आ, मिल जाएगा, अपने को सिलेक्टर जो ड्रैगेबल चीज़ है ये अपने को मिल जाएगा, अपन वहाँ से ले लेंगे। तो आइए चलते हैं, एक ऐड करते हैं इनपुट, इनपुट और इसकी टाइप क्या होने वाली है, इनपुट टाइप होने वाली है रेंज, ठीक है। तो रेंज हमने डाल दी है। आ, यहाँ पे इसकी आईडी में चेंज कर देता हूँ, आईडी में यहाँ पे आईडी लिखता हूँ रेंज, ठीक है। अरे आइए देखते हैं यहाँ पर ये अपना ओरिजिनल एप्लीकेशन नहीं है, ये एप्लीकेशन। तो इसको मैं सेंटर में लाने की कोशिश करता हूँ। तो फिर से मैं डिप का यूज़ करता हूँ, डिप डिप में थोड़ी सी स्टाइलिंग ऐड करूँगा और फिर ये अपना काम हो जाएगा। तो अगर आप इस शॉर्टकट में बता दो तो ऑल्ट और अप के अप एरो की अगर आप प्रेस करते हो तो ये जो भी कर्सर जहाँ पे मूव कर रहा है वो चीज़ अगर आप ऊपर लेना चाहते हो, ऊपर या नीचे, तो हो जाता है अगर ऑल्ट और अप एरो की आप प्रेस करते हो तो, ठीक है। मैं इसमें भी थोड़ी सी स्टाइलिंग ऐड करता हूँ। यहाँ पे मैं क्लास ऐड कर लेता हूँ और क्लास लिखने वाला हूँ सिंपली रेंज, रेंज डिव है ना, ये रेंज डिव है इसलिए रेंज डिव। और स्टाइल वाली फाइल में मैं स्टाइलिंग ऐड करता हूँ। यहाँ पर मैं लिखने वाला हूँ रेंज, रेंज डिव है ना, और फिर से मार्जिन टॉप डाल देता हूँ दोस्तों, मार्जिन टॉप 40 पिक्सल दे देता हूँ मैं, एंड यहाँ पे मार्जिन लेफ्ट दे देता हूँ मैं, मार्जिन लेफ्ट फिर से 38% दे देता हूँ ताकि ये सेंटर में आ जाए, है ना। ये सेंटर में तो नहीं आई है तो मैं फोर्टी, 40 अभी के लिए 40 दे देता हूँ, ठीक है। 40 मैंने दे दिया है, ठीक है। ये अपने को ये रेंज वाली इनपुट मिल, इनपुट मिल गया, इनपुट बॉक्स ये रेंज वाला। अब क्या करना है, बेसिकली हमने ऐड कर लिया है। अब JavaScript के कोड अपन लिखेंगे। सबसे पहले क्या करते हैं, इसको यहाँ से चेंज करने पे अपन देखना चाहते हैं कि वैल्यू क्या है इसमें। जो वैल्यू इसमें आएगी वही वैल्यू इसके ट्रांसफॉर्म वाले वैल्यू में अपन ऐड कर देंगे और ये इमेज रोटेट करते रहेगी। तो आइए चलते हैं सबसे पहले JavaScript कोड में, JavaScript फाइल में। यहाँ पे इमेज इमेज को भी अपन यहाँ से गेट कर लेते हैं और इमेज को गेट करने के लिए सिंपली एक आईडी ऐड करते हैं और यहाँ पे लिखने वाले हैं अपन आईएमजी। तो आईएमजी एंड यहाँ से अपन इमेज को स्टोर कर लेते हैं कि वेरिएबल में, कॉन्स्ट, कॉन्स्ट वेरिएबल बनाते हैं इमेज, इमेज और यहाँ पे लिखते हैं document dot, document dot get element by ID, ID और यहाँ पे लिखते हैं सिंपली आईएमजी क्योंकि उसकी आईडी है आईएमजी, ठीक है। एंड then एक और वेरिएबल बनाते हैं जहाँ पे लिखते हैं रेंज और इस रेंज में लिखने वाले हैं simply document dot get element by ID, वो रेंज इनपुट जो बॉक्स है उसके लिए भी अपन लिखने वाले हैं, तो इसकी आईडी भी है सेम रेंज, ठीक है।
अब एक चीज़, जब यूजर जैसे ही उस रेंज को इंक्रीज और डिक्रीज कर रहा है तो अपन वैल्यू शो करने वाले हैं, अलर्ट बॉक्स में भी शो करेंगे कि वो वैल्यू क्या है, उसके बाद अपन नेक्स्ट स्टेप में बढ़ेंगे। तो अभी सबसे पहले क्या करते हैं दोस्तों, इस रेंज में एक इवेंट लिसनर ऐड लगाते हैं, ऐड इवेंट लिसनर, और यहाँ पे क्या होने वाला है इवेंट, वो है चेंज, है ना, क्योंकि वैल्यू यहाँ से यहाँ ड्रैग करके कर रहे हैं ना, यहाँ से यहाँ ड्रैग कर रहे हैं, तो ये ड्रैगेबल है और ये चीज़ चेंज हो रही है, है ना, ना कि क्लिक कर रहे हैं अपन, इस पर चेंज कर रहे हैं, तो इसलिए चेंज इवेंट अपन यहाँ पे लगा रहे हैं। और फंक्शन यहाँ पे पास करेंगे, फंक्शन क्या पास करेंगे, चेंज, चेंज नहीं लिखते हैं दोस्तों, यहाँ पे लिखते हैं रोटेट, रोटेट इमेज, है ना, और सेम नाम कॉपी करके यहाँ पे एक फंक्शन बनाते हैं। फंक्शन बनाने का सिंपल सा सिंटैक्स है, फंक्शन लिखिए और उस फंक्शन का नाम, एंड देन यहाँ पर क्या लिखने वाले हैं, अब यहाँ पे अपन वैल्यू शो करना चाहते हैं, जो ड्रैगेबल जो टाइप इनपुट बॉक्स रेंज है उसकी वैल्यू क्या है, हमने अभी करंट वैल्यू क्या चल रही है उसकी, तो सब सिंपली लिखेंगे यहाँ पे रेंज वैल्यू, एक वेरिएबल अपन बना लेते हैं रेंज वैल्यू, और वहाँ पे अपन सिंपली क्या करेंगे रेंज डॉट वैल्यू। इससे क्या होगा दोस्तों, अपने को इसकी वैल्यू मिल जाएगी। अब फिर अलर्ट बॉक्स में दिखा देते हैं कि करंट वैल्यू क्या है, तो सिंपली क्या लिखेंगे रेंज, रेंज वैल्यू, है ना, तो इसे अपने को मिल जाएगा कि यूजर के द्वारा ड्रैग करने के बाद वैल्यू क्या अपने पास है इस वेरिएबल में। तो अगर मैं इसको ड्रैग करके यहाँ छोड़ता हूँ तो 62 वैल्यू है, और सबसे मैक्सिमम वैल्यू क्या है इसकी, तो 100 है, लेकिन 100 तक नहीं रखने वाले हैं, इस इमेज को फुली रोटेट करेंगे, 360 डिग्री तक रोटेट करेंगे। 360 तक रोटेट करने के लिए अपना 100 से काम नहीं चलेगा, तो इसको सिंपली क्या करेंगे दोस्तों, एक यहाँ पे चेंज करते हैं अपन इस थोड़ी सी और वैल्यू एट्रीब्यूट ऐड करते हैं। यहाँ पे दो एट्रीब्यूट ऐड करेंगे, मिन, मिन में लिखेंगे वैल्यू जीरो एंड मैक्स में वैल्यू क्या लिखने वाले हैं अपन 360, क्योंकि 360 से ही अपन अपनी इमेज जो है फुली रोटेट होगी। अब अगर यहाँ पे अपन लेकर चलते हैं तो वैल्यू 360 आ रही है, 360 पे ही अपन वैल्यू को चेंज करेंगे। तो ये चीज़ तो हमने देख लिया है, अभी जीरो एंड 360 चेक कर लिया है। अब थोड़ी सी स्टाइलिंग इसमें भी ऐड करते हैं, इसकी विड्थ को बढ़ाते हैं, ये जो रेंज है रेंज की विड्थ को बढ़ाते हैं। तो इस रेंज एलिमेंट को अपन ने डिव एलिमेंट रेंज डिव में डाला है, तो स्टाइलिंग उसके लिए ऐड करेंगे। तो आइए एक यहाँ पर आईडी इसको गेट करते हैं और आईडी से अपन इसको गेट करके और यहाँ स्टाइलिंग ऐड करेंगे। यहाँ पे लिखने वाले हैं विड्थ, विड्थ क्या होने वाली है इसकी, सिक्स हंड्रेड पिक्सल विड्थ दे देते हैं, देखते हैं क्या है आउटपुट में। तो सिक्स हंड्रेड पिक्सल अपना काम कर गया, ठीक है, बट मार्जिन यहाँ कम कर देते हैं इसकी, मार्जिन लेफ्ट तो थर्टी फाइव ताकि और बढ़िया दिख जाए, है ना। तो परफेक्ट, ये सही काम कर रहा है अपना। और मार्जिन टॉप यहाँ से और इंक्रीज करके वन एटी कर देते हैं ताकि और गैप मिल जाए, अगर रोटेट करें इमेज को तो कुछ दिक्कत गड़बड़ी ना आए। ये तो ठीक है। अभी के लिए क्या है दोस्तों, अभी के लिए कलर क्या है, ये जो ड्रैगेबल कलर है वो ब्लू है, लेकिन ब्लू नहीं, अपन ग्रीन रखना चाहते हैं। आइए ग्रीन चेंज करते हैं। इसके लिए सिंपली एक एट्रीब्यूट ऐड करना होगा इस स्टाइल में, जो रेंज एलिमेंट है उसकी स्टाइलिंग में। तो यहाँ पे अपन सिंपली लिखेंगे accent, accent colour. Accent colour में अगर अपन लिखते हैं ग्रीन तो अब ये ग्रीन हो जाएगा। अब आप देख रहे हो दोस्तों, अब ये ब्लू से ग्रीन हो गया, बढ़िया दिख रहा है ना। तो ये काम तो हमारा हो गया। अब तीसरा स्टेप JavaScript में फिर इस फाइल में चलते हैं और यहाँ से dynamically अपन वैल्यू को चेंज करेंगे। किसकी वैल्यू को चेंज करेंगे, तो इमेज के रोटेशन की वैल्यू को चेंज करेंगे। तो इसको चेंज करने के लिए लिखना होगा इमेज, जहाँ पर स्टोर्ड है image element dot style and transform. एक ट्रांसफॉर्म एक एट्रीब्यूट है जिससे अपना वैल्यू चेंज हो जाएगा। और यहाँ पे बैक टिक्स का यूज़ करेंगे। अगर बैक टिक्स की नॉलेज नहीं है तो मैं सिंपली बता देता हूँ, बैक टिक्स का यूज़ इसलिए करते हैं कि इस स्ट्रिंग में अपन कोई वेरिएबल को भी ऐड कर सके। वेरिएबल में क्या हो रहा है, value drag by drag value change हो रहा है, तो इसलिए अपन वेरिएबल को यहाँ पे इंपोर्ट करने वाले हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे सिंपली क्या लिखूंगा, रोटेट, रोटेट, और यहाँ पे एक वेरिएबल का यूज करूंगा। इस वेरिएबल में वैल्यू क्या होने वाली है, रेंज वैल्यू, जो यूजर के द्वारा भी ड्रैग करने के बाद जो वैल्यू है उस, इसमें उसकी वैल्यू। एंड यहाँ पे डिग, डिग बोले तो डिग्री। तो बेसिकली मैं बैक टिक्स का यूज इसलिए किया हूँ कि यहाँ पे मैंने इस वेरिएबल का यूज़ किया है, इस वेरिएबल का वैल्यू चेंज होते जा रहा है, तो इसलिए जो भी वैल्यू होगा उस वैल्यू के हिसाब से रोटेशन हो जाएगा। अगर ये 60 वैल्यू है अगर रेंज वैल्यू में, तो ये रोटेट करके उसको 60 में रोटेट कर देगा, 60 डिग्री पे। तो आइए देखते हैं कि ये रोटेट हो भी रहा है या नहीं। तो अगर मैं इसको ड्रैग करके यहाँ करता हूँ परफेक्टली ये रोटेट हो रहा है, आप देख पा रहे हैं ये इमेज जो है, इमेज JavaScript की इमेज ये रोटेट हो रही है और अपन यही चाह रहे थे। और ये 360 डिग्री पे रोटेट हो रही है। आप अगर इसको ध्यान से देखें तो ये 360 डिग्री पे रोटेट हो रही है। तो अपन यही चाह रहे थे, ये इस प्रोजेक्ट का यही मोटिव था कि इमेज को कैसे रोटेट करें। और इनपुट के लिए मैंने रेंज का यूज़ किया है और मैंने बहुत सारी स्टाइलिंग आपको ऐड करके दिखाया है। और JavaScript की हेल्प से मैंने कैसे किया इस चीज़ को मैं आपको ईजिली एक्सप्लेन करके बताया हूँ। तो इसी तरीके से अपन चीज़ों को टैकल करते हैं दोस्तों। और I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। आ, आज की वीडियो बहुत ही छोटी थी और बहुत ही इंटरेस्टिंग, एक नई चीज़ आपको सीखने को मिली होगी। क्रिएटिव प्रोजेक्ट में ऐड करते जा रहा हूँ। अगर आप चाहते हो कि और भी बेनिफिट लो तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया कि ये playlist है जहाँ पर मैं वीडियो, इस वीडियो को भी डालूंगा। और उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि आप ये जो कोड है इस कोड को मैं गिटहब पे डाल दूंगा और गिटहब का लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा, तो कोड आपको ईजिली यहाँ से मिल जाएगा और आप ईजिली समझ पाओगे। आप फिर से इस कोड को देखना एक बारी और फिर से कोड को समझना। अगर कोई दिक्कत आए तो कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कर देना, मैं फिर से आपको समझाने की कोशिश करूँगा। तो आ, तो मैं फिर से आता हूँ उस playlist के पास। तो ये playlist है जहाँ पर मैं इस वीडियो को फिर से अपलोड करूँगा और ऐसी ऐसी वीडियो और डालता जाऊँगा। ऑलमोस्ट टेन टू ट्वेल्व projects मैं ऐड करूँगा, जिससे प्रैक्टिस आपकी बहुत ही अच्छी हो जाएगी और नई नई चीज़ हर एक प्रोजेक्ट में सीखने वाले हो। क्योंकि मैं जो प्रोजेक्ट डाल रहा हूँ हर एक प्रोजेक्ट में कुछ नया नया चीज़ ऐड करते जा रहा हूँ, नई नई चीज़ें डालते जा रहा हूँ और वो dynamically हो रहा है। तो JavaScript की प्रैक्टिस बहुत ही अच्छी हो रही है यहाँ पे। और इस प्रोजेक्ट को आप अपने गिटहब रिपोजिटरी में भी ऐड कर सकते हो और किसी को एक्सप्लेन भी कर सकते हो। तो दोस्तों अगर ये वीडियो काफ़ी पसंद आई हो आपको तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड अगर आप चाहते हो कि इस वीडियो को किसी और को सेंड करना जो इससे उसका भी फ़ायदा हो जाए तो आप श्योर ही सेंड करें इस वीडियो को। तो थैंक यू सो मच दोस्तों, मिलते हैं अगले प्रोजेक्ट में एंड।